हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं अभी जो चालू है बिग बैश लीग 2022 और 23, इसकी जो मैच नंबर 42 खेला जाने वाला है Parth Scorchers और सिडनी सिक्सर के बीच में। इन दोनों टीम में से इस match को कौन सी टीम विन करेगा इसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। बाकी ये match कब और कितने बजे खेला जाएगा, ये जो दोनों टीम इस match में भिड़ेंगे, इन दोनों टीम का इस बिग बैश के सीजन में अभी तक का सफर कैसा रहा है, pitch report, playing eleven, head to head और यार बहुत सारे बातें हम यहाँ पे करने वाले हैं। इसलिए दोस्तों आप हमारे साथ इस वीडियो में आखिरी तक बने रहिए, एंड तक वॉच करेंगे तो आपको यहीं से ही पता चल जाएगा ये match कैसा होने वाला है। बिना स्किप किए इस वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखना। दोस्तों आपको ढेर सारा प्रॉफिट कमाना है तो आप हमारा टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए। दोस्तों हमारा फंडा ऐसा है कि पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन होके देखिए, हम यार दूसरों की तरह एक भी हिस्ट्री डिलीट नहीं करते हैं। आपको प्रॉफिट नहीं बनता है तो आप क्विट कर सकते हो, लेकिन दोस्तों एक बार ज्वाइन होके तो देखिए। हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कॉमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। अब यार वीडियो में आगे चलते हैं और शुरू करते हैं। दोस्तों ये match आपको इंडियन टाइम के हिसाब से 15 जनवरी रविवार दोपहर को एक बजकर पैंतालीस मिनट पे शुरू होता हुआ दिखेगा। चलिए दोस्तों इस match में ये जो दोनों टीम भिड़ने वाले हैं, इनका अभी तक इस बिग बैश के सीजन में यहाँ तक का सफर कैसा रहा है इसके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे Parth Scorchers की बात करेंगे तो इन्होंने इस वाली सीजन में अभी तक टोटल 10 match खेल चुके हैं। इन 10 match में से 8 match ये अपने नाम कर चुके हैं और यार 2 match में इनको हार का सामना करना पड़ा है। इनका जो match की पॉइंट टेबल की पोजीशन है ये 1 नंबर में आते हैं। बाकी सिडनी सिक्सर को देखोगे तो इन्होंने भी इस वाली सीजन में 10 match खेल चुके हैं। इन 10 match में से इन्होंने 6 match में जीत हासिल किए हैं और 3 match में हारे भी है। बाकी इनका एक match ऐसा भी है जिसका कोई रिजल्ट नहीं आया था। इनका जो match की पॉइंट टेबल की पोजीशन है ये 2 नंबर में आते हैं। दोस्तों इस match में बहुत मजा आने वाला है क्योंकि ये कांटे की टक्कर वाली match होने वाला है। दोनों ही टीम की पोजीशन आसपास की है, इसलिए दोनों का ही कोशिश यही रहेगा कि इस match को अपने नाम करे। अब दोस्तों पिच रिपोर्ट की ओर चलते हैं। ये match सिडनी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। सिडनी सिक्सर की होम ग्राउंड है। इस वाली मैदान में बिग बैश लीग के टोटल तिरपन match खेले जा चुके हैं। इसमें से यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम 25 match में जीत हासिल की है तो वहीं पे सेकंड बैटिंग करने वाली टीम 27 match में जीत हासिल की है। बाकी एक match यहाँ पे बारिश के कारण रद्द भी हुआ है। यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम की एवरेज स्कोर 155 की है तो वहीं पे सेकंड बैटिंग करने वाली टीम की एवरेज स्कोर 135 है। इन दोनों के बीच में जो गैप है वो 20 रन का गैप है। यानी कि दोस्तों इन रिपोर्ट से पता चलता है कि ये वाली मैदान यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम की थोड़ा ज्यादा फेवर करता है। दोस्तों यहाँ पे ऐसा नहीं है कि यहाँ पे चेस नहीं होता है, यहाँ पे चेस करने वाली टीम की थोड़ा ज्यादा दबदबा देखने को मिलता है। इसी बिग बैश के सीजन में इस वाली मैदान में टोटल 3 match खेले जा चुके हैं। उन 3 match में से यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम 2 match में बढ़त हासिल किए हैं, बाकी सेकंड बैटिंग करने वाली टीम 1 match में बढ़त हासिल किए हैं। अब पिच की कंडीशन को देख लेते हैं किसके लिए ज्यादा फायदा रहने वाला है। ये पिच बल्लेबाजों को बहुत फेवर करता है, बल्लेबाजों को तो फेवर करता है लेकिन पहले इनिंग्स के बल्लेबाजों को ही फेवर करता है। सेकंड इनिंग्स में ये पिच बहुत धीमा पड़ जाता है, सेकंड इनिंग्स में जो बल्लेबाज उतना स्कोर बना नहीं पाते हैं। सेकंड इनिंग्स में पिच स्लो हो जाता है, इसलिए गेंदबाजों को ज्यादा फायदा मिलता है। दोस्तों आपको यहाँ पे बीस ओवर तक का जो स्कोर एक सौ पचपन देखने को मिलेगा। अब यार बात कर लेते हैं इस match की पूरी सेशन के बारे में। दोस्तों यहाँ पे पहले जो छह ओवर पावर प्ले का रहता है उसमें पैंतीस से सैंतीस रन आपको देखने को मिलेगा। दस ओवर तक सत्तर से पचहत्तर की स्कोर, पंद्रह ओवर तक एक सौ पंद्रह, बाकी बीस ओवर तक आपको एक सौ पचास से एक सौ पचपन की स्कोर देखने को मिलेगा। अब यार वीडियो में आगे चलते हैं और बाउंड्री की डायमेंशन के बारे में देख लेते हैं। उससे पहले दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक तो कर दो यार, और यार हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब तो कर दो यार, बेल आइकन को भी क्लिक कर दो। अब यार दिन भर में छह सात match खेले जाते हैं, सारे लीग चालू हो गए हैं, आगे आईपीएल भी आने वाला है। हम हमारे टेलीग्राम पर सारे मैचेस को कवर करते हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, हमारे टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, आप और हम मिल के खेलेंगे और ढेर सारा प्रॉफिट कमाएंगे। अब दोस्तों इस बाउंड्री की डायमेंशन को देखें तो ये मीडियम रेंज की बाउंड्री है। यहाँ का जो स्ट्रेट बाउंड्री है वो छिहत्तर मीटर का है, बाउंड्री का ऑफ साइड बहत्तर मीटर का है और छिहत्तर मीटर यहाँ का डीप मिड विकेट है। अब यार इन दोनों ही टीम की Playing11 को देख लेते हैं, इनके Playing11 में से कौन से कौन से खिलाड़ी खेलने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ सिडनी सिक्सर की बात करें तो इनके ओपनिंग में आपको दिखेंगे जोशुआ फिलिप्स के साथ जेम्स वाइंस खेलते हुए दिखेंगे। इनके बाद Curtis Peterson, Moises Henriques, Jayden Seales, Dane Kirsten, Hayden Kerr, Sean Abbott, Ben Dwarshuis, Chris Jordan और आखिरी में टोड मर्फी खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। अब एक बार पर्थ कचर की बात करें तो इनके ओपनिंग में आपको दिखने वाले हैं स्टीफन स्केंजी के साथ कैमरन बेनकॉक दिखेंगे। इनके बाद Aaron Hardie, Josh Inglis, Ashton Turner, Nick Hobson, Ashton Agar, Matthew Kelly, Andre Tye, David Payne और लांस मोरिस खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। अब यार बात कर लेते हैं इन दोनों टीम की हेड टू हेड के बारे में। दोस्तों हेड टू हेड की रिपोर्ट के हिसाब से इन दोनों टीम के बीच में पच्चीस मैचेस खेले जा चुके हैं। इन पच्चीस match में से सिडनी सिक्सर ने नौ match में जीत हासिल की है तो पर्थ कचर ने सोलह match में जीत हासिल किए हैं। इनके बीच में जो लास्ट के पांच match खेले गए थे उस पांच match में से सिडनी सिक्सर ने एक भी match में जीत हासिल नहीं कर पाए। पांचों के पांचों match पर्थ कचर ने अपने नाम कर चुके हैं। लास्ट के सीजन इन दोनों टीम के बीच में चार बार आमना सामना हुआ था, उस चार match को पर्थ कचर ने भी विन कर लिए थे। बाकी दोस्तों हर match की तरह आपको मैं इस match में भी तीन चार prediction देता हूँ, इसको थोड़ा ध्यान में रखिएगा। ये सारा prediction देख लेना आप, match में सत्तर से अस्सी टका सही ही बताता हूँ। दोस्तों आज का पहला prediction में दोनों ही टीम पच्चीस से ऊपर की स्कोर पार्टनरशिप में बनाते हुए आपको दिखेंगे। दूसरे prediction में दोस्तों एस्टन टर्नर, मोइसेस हेनरिक्विस पच्चीस से ऊपर की स्कोर बनाते हुए आपको दिखेंगे। तीसरे prediction में दोस्तों अंद्रेव टाई, सेन एबर्ट इन दोनों में से कोई एक खिलाड़ी चार से ज्यादा विकेट लेते हुए आपको दिखेंगे। अब यार आखिरी में इन दोनों टीम में से इस match को कौन सी टीम विन करेगा इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे सारे स्टेट्स को और सारे रिपोर्ट को देखने के बाद मुझे तो लगता है सिडनी सिक्सर इस match को विन करता हुआ आपको दिखेगा। अब दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर अंत करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।